यहां राक से कमाय जाते हैं लाखों करोडों रुपएं आपको जानकर आश्चरे होगा कि हाल ही में एक ऐसी तकनीक सामने आई है जिससे में तुशरीर का इस्तिमाल हीरे बनाने में किया जाता है इसके लिए बकाइदा एक कमपनी काम कर रही है इस कमपनी का नाम अलगोर्दांज है अलगोर्दांज का हिंदी में अर्थ होता है यादें इस कमपनी का ये कारोबार स्विध्डरलेंड, जर्मनी और ऑस्टिया तक फैला हुआ है इस कमपनी के जर्य कोई भी अपने प्रियम्रित परिजन की यादों को हमेशा के लिए अपने साथ संजोकर रख सकता है ये कमपनी मृत शरीर की राख को हीरे में तबदील कर देती है अलगोर दांच कमपनी को रिनाल्डो विल्ली नाम के वेक्ती ने बनाया है दरसल रिनाल्डो विल्ली जब स्कूल में पढ़ते थे तब उनको शिक्षक ने सब्जियों की राख को हीरे में बदलने के बारे में बताया था तब ही से रिनाल्डो विल्ली के मन में आया कि जैसे सब्जियों की राख से हीरा बनाया जा सकता है वैसे ही मृत लोगों की राख से भी तो हीरा बनिया जा सकता है रिनार्ड ओविल्ली ने अपने इसी आइडिया पर काम किया और मृत लोगों की राख से सिंथेटिक हीरे को बनाते हुए अपनी कमपनी बना ली ये कंपनी एक साल में करीब 850 मृत लोगों की राप को हीरे में तबदील कर रही है सिंथेटिक और असली हीरे में बहुती कम अंतर पाया जाता है जिसको मोटे और पर कोई नहीं पहचान सकता है रिनार्ड ओविल्ली के जरियें विक्सित की गई तकनी के जरिये अब बहुत से लोग अपने मृत परिजन की राप को एक हीरे के रूप में रखने के इच्छोख है